राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 के लिए भारतीय जनता पार्टी ने भले ही 124 प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी हो, लेकिन इंतजार उन प्रत्याशियों का हो रहा है जो कांग्रेस के दिग्गज नेताओं के सामने चुनाव लड़ेंगे। कांग्रेस ने अपनी पहली सूची में अशोक गहलोत, सचिन पायलट और डॉक्टर सीपी जोशी को चुनावी मैदान में उतार दिया है। गहलोत को जोधपुर शहर की सरदारपुरा और पायलट को टोंक से मैदान में उतारा गया है। अब इंतजार इस बात का हो रहा है कि कांग्रेस के इन दिग्गज नेताओं के सामने चुनाव कौन लड़ेगा। सरदारपुरा और टोंक विधानसभा सीटों पर भाजपा किसे प्रत्याशी बनाती है, सबकी निगाहें इन्हीं दोनों सीट पर टिकी हुई है। कांग्रेस ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को फिर से सरदारपुरा सीट से प्रत्याशी घोषित किया है। अब भाजपा प्रत्याशी के नाम का इंतजार किया जा रहा है। गहलोत के खिलाफ पिछले दो चुनाव शंभू सिंह खेतासर ने लड़े थे। इससे पहले राजेंद्र गहलोत तीन बार चुनाव लड़ चुके हैं और इस क्षेत्र से सीएम गहलोत लगातार चुनाव जीतते आ रहे हैं। इस बार गहलोत को टक्कर देने के लिए भाजपा मजबूत प्रत्याशी उतार सकती है। कहा जा रहा है कि लोकसभा सांसद और केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत या किसी अन्य बड़े चेहरे को गहलोत के सामने उतारा जा सकता है, ताकि उन्हें सीधी चुनौती दी जा सके। कांग्रेस ने पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट को फिर से टोंक से प्रत्याशी घोषित किया है। सचिन पायलट को चुनौती देने के लिए भाजपा किसे प्रत्याशी घोषित करती है, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। पूर्व विधायक अजीत सिंह काफी मजबूत नेता हैं, जो वर्ष 2013 में तीस हजार तीन सौ तिरालीस मतों से चुनाव जीते थे, लेकिन वर्ष 2018 में भाजपा ने अजीत सिंह के बजाय यूनुस खान को चुनावी मैदान में उतार दिया था। अब बताया जा रहा है कि भाजपा अगर पूर्व विधायक अजीत सिंह को प्रत्याशी घोषित करती है तो सचिन पायलट की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। हालांकि पार्टी नेतृत्व पूर्व विधायक जाकिया और कुछ अन्य नेताओं के नाम पर भी मंथन कर रही है। टोंक सवाई माधोपुर से सांसद सुखबीर सिंह जौनपुरिया भी काफी सक्रिय हैं, उनके नाम पर भी विचार किया जा रहा है। देखते हैं आगे क्या होता है।